क्वेश्चन कहता है एक क्लास में चौवन विद्यार्थी हैं, विद्यार्थियों में से thirty three to one by three percent लड़के हैं, यानी ये बॉयज हैं। अच्छा, इसका अर्थ क्या होता है? ये वन बाई थ्री होता है, यानी टोटल विद्यार्थी देखा जाए तो तीन यूनिट है, इसका वन बाई थ्री यानी वन, ये बॉयज है। तो गर्ल्स कितना होंगे? तो वो दो होंगी, वन इज टू टू के रेशियो में। लास्ट क्लास में इस पैटर्न पे हमने कई सारे क्वेश्चन आपको करवाए बहुत अच्छे से। कहता है लड़कों के गणित में औसत प्राप्तांक लड़कियों के औसत की तुलना में 50% अधिक है। देखो 50% अधिक, 50% अधिक का मतलब एक बटा दो, एक बटा दो, यानी अगर गर्ल्स का AVERAGE, देखिए यहां भाषा समझिए, यहां तो वन इज टू टू है, शेष लड़कियां, लड़कों के गणित में औसत लड़कियों के प्राप्तांक से 50% अधिक है, यानी गर्ल्स के अगर टू एक्स हैं तो बॉयज के दोनों का योग यानी थ्री एक्स है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. कहते हैं यदि सभी विद्यार्थियों के 70 एज ए AVERAGE है तो लड़कों का औसत प्राप्तांक ज्ञात कीजिए। नियम सभी बच्चे जानते हैं क्योंकि लास्ट क्लास में बताया था कि इसका इंटू इसका इंटू, तो इसका इंटू थ्री एक्स, दो दूना चार एक्स बराबर तीन का इंटू सत्तर में यानी दो सौ दस, सेवन एक्स बराबर अगर दो सौ दस के आएंगे तो x बराबर तीस के, यानी x बराबर तीस के, और हमसे कहेगा बॉयज कितना, तो तीन गुणे तीस यानी नब्बे, यानी नब्बे, तो 90 is the right answer. Same pattern के हमने आपको बताया कि टीसीएस का फेवरेट पैटर्न होता जा रहा है ये। लास्ट क्लास में हमने सीजीएल मेंस में, सीजीएल में, mts में भी ऐसे क्वेश्चन देखे थे। बड़े पेशेंस से समझना, मोहब्बत से एक बार रिपीट करते हैं। एक क्लास में चौवन विद्यार्थी हैं तो कुछ चौवन का कहीं रोल नहीं हो रहा है, ठीक है, क्योंकि रेशियो में जब हम इस टाइप से करते हैं तो उसका रोल नहीं है। विद्यार्थियों में thirty three to one by three percent लड़के हैं, यानी वन बाई थ्री लड़के, तो तीन लड़के इसका वन बाई थ्री वन होता है, तो रिमेनिंग टू होता है। अब हमसे कहता है कि लड़कों के औसत के प्राप्तांक लड़कियों से 50% अधिक है। 50% मतलब वन बाई टू, अगर गर्ल्स के टू एक्स है तो बॉयज के थ्री एक्स है। थ्री एक्स वन जा three x, two x into two four x, इसका योग दो सौ दस के बराबर, यानी सात एक्स बराबर दो सौ दस, एक्स बराबर तीस।
दोस्तों ये 30 आया और इस 30 का हमसे कहता बॉयज का बता दो औसत, तो वो तो 3x है, तीन गुणे तीस नब्बे। एक और चीज, जैसे कुछ बच्चे सोचते हैं कि बिल्कुल ही शॉर्टकट मारें, तो बच्चा देखो 3 का मल्टीपल ये भी होगा, 3 का ये भी, 3 का ये भी, तो ज्यादा शॉर्टकट के चक्कर में, क्योंकि कह देंगे AVERAGE, तो वो, वो तो किस्मत पे डिपेंड है। अब जब 3 ऑप्शन है तो अंधी नहीं चलती है। याद रहे जो आपको कॉन्सेप्ट बताए जाएंगे वेल मैनर। चलिए I hope you guys understand. चलिए 131 के बाद 132 नंबर, बढ़िया क्वेश्चन है और chsl के क्वेश्चन अभी आने वाले कमिंग एग्जाम में आएंगे ही आएंगे। कई छात्रों ने एक परीक्षा दी, उत्तर पत्रिका में एक त्रुटि थी जिसमें 48 छात्रों के अंकों को प्रभावित किया और उनके औसत अंक 78 से घटकर 66 हो गए। बड़ा खेला है, पहले बात को समझो, 48 को प्रभावित किया मतलब अभी तक औसत 78 चल रहा था, लेकिन 48 छात्रों का जो औसत है वो 66 हो गया। ये किस कारण? एक त्रुटि यानी एरर के कारण। फिर कहता है शेष छात्रों के औसत में 3.5 की वृद्धि हो गई, यानी शेष माना एक्स छात्र है, 3.5 वृद्धि यानी 78 में 3.5 जोड़ दो तो 81.5 हो गया। फिर कहता है इससे सभी छात्रों के औसत में 4.5 की कमी हो गई, तो 78 में 4.5 लेस करोगे तो 73.5 आएगा। भाई 78 में 4.5 लेस करोगे तो ये आएगा। अब मिक्सचर एंड एलिगेशन लगा दे, मिक्सचर एंड एलिगेशन दोस्तों इसमें से ये घटाओगे तो ये गया 81 और ये, तो कहीं ना कहीं ये 8 आ गया, इससे ये घटाओगे तो 7.5, यहां दशमलव हटाया, यहां जीरो आया, 16 और 15 का रेशियो, ये क्वांटिटी का रेशियो होता है। 16 बराबर 48 के, यानी इसका 3 गुना, तो 15 बराबर 15 गुणे 3 45 के, यहां 45। हमसे कहता है दोनों का योग बता दो, दोनों को जोड़ोगे तो 93 इज द राइट आंसर। किताब में ऐसे नहीं दिया गया है, एक बार मैं फिर से बताता हूं। देखिए अब आपको नए क्वेश्चन सीखने चाहिए, अब ये नहीं कि हम बाबा आदम वाला ही पढ़ेंगे, फिर तो स्वयं जिम्मेदार रहोगे। किताब से हटकर सिखाते हैं।
कई छात्रों ने एक परीक्षा दी, अब हमें यह नहीं मालूम है कि कितने छात्रों ने परीक्षा दी। कहता है उत्तर पत्रिका में एक त्रुटि थी जिससे 48 छात्रों के अंकों को प्रभावित किया और उनके औसत में 78 से 66 हो गया। मतलब ओवरऑल औसत 78 चलना था, पर पुस्तिका में जो एरर थी वो चीज 48 छात्रों ने कर रखी थी, तो उनके जो मार्क्स हैं 78 की जगह 66 ऑन एन AVERAGE हो गए। फिर एक्स विद्यार्थी कुछ और विद्यार्थी थे, तो शेष छात्रों में 3.5 की वृद्धि हो गई, तो जो बचे विद्यार्थी थे वो एक्स थे और उस 78 में 3.5 जोड़ोगे तो 81.5, और कहता है कि ओवरऑल सभी छात्रों के 4.5 की कमी हो गई। This is the average, right. तो 78 में 4.5 लेस करोगे तो 73.5। सिंपल सा मिक्सचर एंड एलिगेशन, समझ गए। 16 और 15, this is the quantity ratio. अब 16, 16 is equal to 48, that's why you know guys 3 का मल्टीप्लाई। सिमिलरली 15 इंटू 3 45। कहता है प्रभु परीक्षा में शामिल होने वाले छात्रों की संख्या, the number of student that attend the exam is, तो 48 plus 45, you know guys 93 is the right answer of this question. Patience रखना, ये वो तरीके हैं जो आपका सिलेक्शन तय करेंगे कि जैसी जिसकी श्रद्धा। 132 के बाद बढ़िया से पढ़िए। 15 छात्रों के एक समूह का गणित में औसत अंक 87 है, मतलब 15 छात्रों के एक समूह का गणित में औसत अंक 87 है। फिर अन्य 25 छात्र शामिल होते हैं और कुल औसत अंक 79.5 हो जाता है। दूसरे समूह के 24 छात्रों का औसत 74 है, तो दूसरे समूह के 25वें छात्र द्वारा प्राप्त अंक क्या है? देखो पहले एक समूह थे 15, फिर 25 शामिल हुए और उन्हीं में से कह रहा है कि भैया दूसरे समूह के 24 का, तो जो ये 25वां बचा है इसी का पूछ रहा है। ये तो खेला हो गया, ये तो खेला हो गया। बच्चा घबरा गया कि आंसर क्या आएगा। समझो, मोटा मोटा समझते हैं, मोटा मोटा समझते हैं। कह रहा 15 और 25 का कुल औसत 79.5 है according to the question, right. यानी 15 प्लस 25 that means 40 student का जो ऑन एन AVERAGE है वो 79.5 है। पहले बोलो हाँ, ना तो बोल ही नहीं सकते, खराब लगता है ना मुझे, ना तो बोल ही नहीं सकते। और फिर कह रहा है दूसरे समूह के 24 का औसत 74 है, तो 24 का औसत 74 है और 15 छात्रों का औसत 87 है स्टार्टिंग के, तो 15 का 87 है। तो सीधी सी बात है, यहां पर 39 लोग हो गए, यहां 40 हो गए, तो कहीं ना कहीं हमें 25वें छात्र का औसत निकालना है। अब करना क्या है, प्रकाश कला जो आपको सिखाई गई, हमने आपको बताया है कि इधर वाले में जब हमने ऑन एन AVERAGE इसी को मान लिया है, जब हमने इसको मान लिया, यहां माइनस लगाओगे ऐसे, इससे ये कितना कम है, तो आप कहोगे सर इससे ये साढ़े चार कम है, यानी 4.5। पहले बोलो हाँ कि सर साढ़े चार ये कम है, और इससे ये कितना ज्यादा है, तो आप कहोगे सर 7.5 ज्यादा है, इसका इसमें इंटू, तो साढ़े चार को नौ बटा दो कहते हैं, तो दो से भाग दोगे बारह, बारह नवैया एक सौ आठ, यानी 108 आएगा माइनस का। बोलो हाँ भाई, दो से भाग दोगे तो बारह, अरे देवता चौबीस गुणे साढ़े चार का मतलब नौ बटा दो, ये चीज एक सौ आठ आया। अरे पहले बोलो किसी को कोई कष्ट, अगर हाँ तो खुल के बोले। एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, अच्छा वो ध्यान दे दिया, कष्ट है। 79.5 से ये लेस होगा, 5.5 आएगा, सॉरी फॉर that, ये को ध्यान दे दिया, इससे ये घटेगा तो दशमलव पांच और 79 में 74 गया, अच्छा हुआ दिमाग में आया। और ये चीज प्लस का 7.5, वरना अभी पूरी मेहनत बर्बाद हो जाती। यहां देखा तो 24 गुणे ग्यारह बटा दो, तो ये 12 आया, 12 गुणे ग्यारह एक सौ बत्तीस, जो कि माइनस का बच गया एक और प्लस, किताबों में ऐसे नहीं देता है, साढ़े सात का इंटू इसमें करोगे तो 15 ऐसे, साढ़े सात का मतलब पंद्रह बटा दो, दो सौ पच्चीस बटा दो, समाज इसे एक सौ बारह पॉइंट पांच बोलेगा प्लस का।
दोस्तों डरना नहीं, लड़ना है। ये 79.5 ऐसे माइनस माइनस प्लस हो गया 132 माइनस 112.5, तो मोटा मोटा देखो दशमलव पांच ये तो गया, तो यहां जीरो आएगा, दो से दो गया यानी ये नौ ऐसे आएगा, सात सात और तेरह पूरा जोड़ लो, सात तेरह बीस, बीस में से ग्यारह गया नौ आया। 99 is the right answer. थोड़ा सा समय लगा इस mts के क्वेश्चन में, थोड़ा सा कैलकुलेशन था। अब आप खुद ही सोचो, अगर हम यहां इंटू करेंगे तो भी खिला हो जाएगा। पेशेंस से बताया, 99 is the right answer. ये टेक्निक आपको हम कई बार बता चुके हैं, मोहब्बत से सिखा चुके हैं, ठीक है। तो पेशेंस से इसको कीजिए। हाँ मैंने कमेंट देख लिया था मेरे भाई कि वो मिस्टेक हो गया 5.5, बिल्कुल मेरे भाई, तो हमने आपके सामने प्रॉपर ईमानदारी से बता दिया। बोलो हाँ। आज क्लास खत्म होने के बाद इसकी पूरी पीडीएफ 160 क्वेश्चन की आपको मिल जाएगी TELEGRAM में, ठीक है। क्लास खत्म होने के 15 मिनट बाद पूरी पीडीएफ डाल दी जाएगी, ठीक है। बिल्कुल प्रॉपर लिखा होगा, आराम से सर्च कर लेना। एक क्लास में लड़के और लड़कियों का, अब देखो यही क्वेश्चन सीजीएल में आया, CHSL में आया, mts में आया, सीजीएल मेंस में आया, सीपीओ में आया, मतलब एसएससी टीसीएस का फेवरेट, और बच्चा अभी तक ना समझ पाए तो स्वयं जिम्मेदार। एक क्लास में लड़के और लड़कियों का औसत टू इज टू थ्री है, यानी बॉयज एंड गर्ल्स का जो रेशियो है वो टू इज टू थ्री है। कहता है क्लास में सभी छात्रों का औसत 54 है, तो ओवरऑल 54 है। फिर कहता है लड़कों का औसत प्राप्तांक लड़कियों से 50% अधिक, यानी लड़कियों का अगर 2x है तो लड़कों का 3x हो जाएगा। इसका गुणा कर दो, ये 6x हो गया, ये भी 6x हो गया, और तीन दो पांच गुणे चौवन कर दो मेरे भाई, कर दो, चौवन गुणे पांच, पांच चौका बीस, दो हासिल, पच्चीस दो सत्ताईस। तो यहां से x निकाल लो, दो सौ सत्तर बटा बारह एक्स आएगा। पहले बोलो हाँ। कहता है हमसे प्रभु लड़कियों का औसत बताइए। जब लड़कियों का औसत बताया तो लड़कियों का तो ये 2x है, यानी दो सौ सत्तर अपॉन बारह गुणे दो, दो से ये छह बार छह से भाग दो, तो छह चौक चौबीस, ये पैंतालीस इज द राइट आंसर. 134 का आंसर 45 आएगा। अब आप खुद ही देखिए, इसीलिए किताबें हम पढ़ाते हैं कि किताबों से सीखने को मिलता है किस एग्जाम में किस लेवल का क्वेश्चन आ रहा है। समझ गए? बोलो मगर प्यार से।
134 के बाद 135 नंबर क्वेश्चन एसएससी जीडी में आया हुआ, खतरा है, प्यार से देखिएगा। कहता है एक परीक्षा में 42 छात्रों के औसत अंक 61 थे। देखिए यहां पर मुद्दा है हिंदी इंग्लिश में हल्का सा एरर है, ये 61 नहीं 64 है, ये एरर है इस किताब में। यहां इंग्लिश में 64 दिया गया, वो छापने में हो गया। बहुत कम एरर होती है यूथ पब्लिकेशन की किताबों में, मतलब नाम मात्र की एरर। तो 42 छात्र हैं और जिनका औसत 64 है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। बाद में यह पाया गया कि तीन छात्रों के अंक 64, 42, 26 की जगह 72, 58, 44 पढ़ लिए गए। यानी हमने पढ़ लिए 72, 58, 44, पर होने क्या थे 64, 42 और 26। तो इसका डिफरेंस लेंगे मेरे भाई, क्योंकि हमने ज्यादा पढ़ लिया तो इसलिए ज्यादा, भाई ये ज्यादा वैल्यू है, ये कम है, तो हमने ज्यादा पढ़ लिया इसलिए यहां पर माइनस होगा। और याद रहे कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, इन 42 में तो 42 से भाग देना होगा। 64 ऐसे रखो, 72 में से 64 गया 6 2 8 आएगा, 58 में से 42 गया 16 आएगा, 44 में से 26 गया 18 आएगा, 18 8 होता है 26, 26 16 42, यानी माइनस का 42 बटा 42 समाज इसे एक कहेगा, 64 में एक जाएगा 63 आंसर आएगा। That is called Prakash solution, यही इसका आंसर होगा। कई बार बताया है तो आपको घबराना नहीं है, इसकी कैलकुलेशन आप जानते हैं। भाई ये चीज हमने यहां लिखी, ज्यादा लोग क्या करेंगे, यहां यहीं जोड़ के घटा के लिख देंगे, और क्या यहीं जोड़ के घटा के लिख देंगे, पर हमने ईमानदारी से यहां लिखकर दिखा दिया कि एक्चुअल में करना क्या था। I hope you guys understand. धीरे धीरे पढ़िए, चीजों को सीखिए। प्यारे दोस्तों, मोहब्बत से पढ़िए, बाकी सब मोह माया है। सिलेक्शन लीजिए, ठीक है। 135 के बाद 136, जी हां 136 वाला सीखेंगे। देखिए अब जो क्वेश्चन है बच्चा वो मैच पर आधारित है। किस पे? मैच के क्वेश्चन में। कहता है एक दिवसीय मैच में टीम ए ने 50 ओवर में अपनी पारी में 5.3 रन प्रति ओवर की दर से बनाए, यानी 5.3 इंटू फिफ्टी ये बनाए। पहले बोलो हां, और टीम भी खेल रही है और 5 ओवर बचे हैं तथा टीम ए के स्कोर की बराबरी करने के लिए आवश्यक रन रेट 7.2 है। तो ये तो 5 ओवर का है, 5 गुणे 7.2 गुणा कर लो, 15 ऐसे 25 और एक 26, 265, यहां पर 36 आ जाएगा, घटा दीजिए। 15 में से 15 में से 6 गया 9, यानी 229। देखिए ये क्वेश्चन उन सारे बच्चों को समझ में आ गया होगा जो मैच के बारे में जानते हैं। हम एक बार फिर से बताएंगे क्योंकि अभी 2-3 बार ऐसे आएंगे और सीजीएल में आए हुए मेंस में, तो ऐसा नहीं है कि टफ है, आसान है भाई। देखो एक दिवसीय मैच में 50 ओवर होते हैं जैसा बोले, और 20-20 भी अलग चलता है, तो 50 ओवर है, उसमें 5.3 के हिसाब से रन चल रहा है ऑन एन AVERAGE, तो टोटल 265 रन बने। दूसरी टीम खेल रही है, उसने 45 ओवर तक क्या रन बताए बनाए हमको नहीं मालूम, पर अंतिम 5 ओवर में उसको 7.2 रन रेट के अकॉर्डिंग रन बनाने, तो 265 में 5 गुणे 7.2 यानी 36 घटाओगे 229, यानी 45 ओवर तक टीम बी ने 229 रन बना लिए थे। तो टीम बी का स्कोर क्या है राइट now, क्योंकि फ्यूचर की बात कर रहा है। किरण की किताब कल से फिर से चालू कर देंगे जो पढ़ा रहे हैं मेरे भाई, ठीक है। बीच में एक दो दिन के लिए घर जाना पड़ा, चीजें हैं, तब भी हम एक्टिव रहते हैं। समझदार हो, जीवन बहुत कुछ है। कहता है फिर से 137 में कि 50 ओवर के एक दिवसीय मैच में ए ने एक पारी में 6.1 के रन रेट बनाया, यानी 6.1 इंटू 50 माइनस टीम बी खेल रही और 10 ओवर बची हैं, तो मैच को टाई करने के लिए आवश्यक रन रेट 6.5 है, तो 6.5 के हिसाब से 10 ओवर इसने खेले। तो कह रहा है टीम बी का स्कोर अभी क्या है राइट now, simple सा क्वेश्चन है। 5 का गुणा करो, छह पंचे तीस यानी 305 बने, ये 65 घटा दोगे तो कहीं ना कहीं 240 रन का खेला है। और आप विश्वास नहीं मानोगे ये सीजीएल मेंस के क्वेश्चन है, ठीक है, इसीलिए हम किताबें पढ़ाते हैं। कल को ये कोई ना कहे कि सर लॉलीपॉप क्वेश्चन करा रहे हो, किताबें पढ़ोगे तो आपको वास्तव में चीजें मालूम चल जाएंगी। चलिए 137 के बाद 138। अब देखिए ये क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है इसका चलन बहुत है। हम आपको एक प्रॉपर वेल प्रोसेस तरीका बताएंगे जहां कोई मेहनत नहीं करना।
हर बार मेरी कहानी को समझोगे, समझो फर्जी क्वेश्चन। भाई Prakash sir ने 16 मैच खेले, ये Prakash sir 16 मैच खेले, इनका औसत एक्स रन है। कहता है एक बल्लेबाज ने अपने कैरियर के 17वें मैच में 98 रन बनाए, यानी Prakash sir ने 16 मैच खेले, एक्स रन बनाए और आज 17वीं पारी खेल रहे हैं, 17वें मैच, और Prakash sir ने ठोक दिए 98 रन। ऐसा करने से, ऐसा करने से Prakash sir का जो पुराना औसत है वो बढ़ गया, कितना? 2.5 रन। भाई 98 बना दिए तो अब हमारा 2.5 का AVERAGE हो गया, 2.5 का क्या एक्स्ट्रा, मतलब बढ़ गया पुराना, समझ गए, पुरानी चीजें अच्छी हो गई। तो कहते हैं कि प्रभु 17वें मैच से पहले औसत क्या है, यानी ये वाला एक्स निकालना है। पहले समझो एक बार, समझना, क्योंकि अभी लगातार 4-5 आएंगे और तेजी से उड़ा देंगे, कुछ नहीं, कोई मेहनत नहीं कराएंगे। 16 मैच में आप मैच में, अब मैच नहीं, अब मान लो हम आजकल नहीं खेल रहे हैं, लड्डू बना रहे हैं, ये समझो 16 मैच में मैंने कितने लड्डू बनाए मुझे नहीं मालूम। 17वें मैच में हमने 98 लड्डू बना दिया, तो जो पुराना 16 मैच का रिकॉर्ड है ढाई ढाई ऑन एन AVERAGE बढ़ गया। तो हमसे पूछा गया कि 16वें मैच में कितने औसत में लड्डू बना रहे थे, यही तो पूछा गया। अब आपको कुछ नहीं करना, ये ढाई ढाई बढ़ा, ये ढाई ढाई कितने लोगों का बढ़ा? 16 लोगों का बढ़ा। 16 ढैया चालीस, सोलह ढैया चालीस, सोलह ढैया चालीस ही होता है, कर लेना मेरे भाई, सोलह ढैया चालीस, यानी 40 लड्डू Prakash sir के कम कर दो, Prakash sir के 40 लड्डू क्या करो, एक सेकंड, सोलह ढैया चालीस तो मैं बोल रहा हूं, बात की बात है, 17वें मैच से पहले उसका औसत चाहिए ना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, तो 40 कम कर दो, तो अभी का जो राइट now का ऑन एन AVERAGE आ जाएगा वो 58 है, और 17वें मैच से पहले का चाहिए तो ये तो अभी का है, इसमें 2.5 और कम कर दोगे तो 55.5 आ जाएगा। मतलब पहले Prakash sir 55.5 के हिसाब से लड्डू बनाते थे और अब लड्डू 58 के ऑन एन AVERAGE से हो गया। कैसा लगा ये क्वेश्चन, ईमानदारी से बताइए, ठीक है। अरे पहले वाला 58 नहीं होगा, पहले वाला नहीं, बाद वाला 58 होगा। मोटा मोटा दिमाग लगाओ, गुस्सा मत दिलाओ। 16 मैच खेले आपने, कितने लड्डू बनाए नहीं मालूम, 17वें मैच में 98 बनाए, यानी 16 मैच में ढाई ढाई बढ़ गए, ढाई ढाई कम कर दो 40। राइट now का औसत 58 है और पहले का चाहिए तो 58 में ढाई कम करोगे 55.5। बोल दो हां, अब बोल दो हां। अब देखो खेला बार बार।
कोई मेहनत नहीं करना। इधर देखिए मेंस के क्वेश्चन धुआं धुआं करेंगे। किसी बल्लेबाज ने अपने कैरियर में 21वें मैच में 87 रन बना दिए। अब Prakash Sir खेल रहे 21वें मैच में 87 रन बना दिए। 20 रन में प्रकाश 20 मैच में क्या बनाए औसत में, अभी किसी को नहीं मालूम। कहते हैं उसके प्रति मैच दो दो रन बढ़ गए, मतलब पहले x था तो अब x plus दो औसत हो गया। मेरे भाई दो हो गया, इसका मतलब यहां बढ़िया खेल गए हम, दो दो रन इन 20 लोगों के बढ़ गए, 20 दूना 40, 40 कम कर दो, अभी मेरा औसत 47 है। ये राइट now का है, प्रेजेंट का। कहता है 21वें मैच के पहले उसका औसत क्या था, 47 में दो कम करो 45 था। अरे ठोको लाइक बोलो हाँ, कैसा लगा? किताब से हटकर मोहब्बत से। देखिए एक बच्चा एक ही कमेंट को बार बार कर रहा है, सर किरण में कौन सा टॉपिक स्टार्ट होगा, जब पढ़ाएंगे तब देख लेना मेरे देवता, अभी पढ़ा लेने दो, ठीक है, समझ गए। पहले जो पढ़ा रहे हैं उसको पढ़ लो मेरे भाई, प्यार से पढ़िए, मोहब्बत से सीखिए। तो 20 मैच में x है, 21वें में 87, समझ गए। चले अभी फिर आएंगे थोड़ी देर में, थोड़ी देर में आएगा ऐसा क्वेश्चन। अब देखो ये तो सीजीएल मेंस में पूछा गया, अब सीपीओ में भी एसएससी पूछ रही है ऐसे क्वेश्चन। कहता पहले 20 ओवर के दौरान एक क्रिकेट टीम का औसत 4.5 था, यदि इसे मैच जीतने के लिए कुल 282 रन बनाने हो तो अगले 30 ओवर के लिए प्रति रन रेट क्या होगा। एक चीज देखो, टोटल 282 बनाने और 20 ओवर में 4.5 का औसत और हमें अभी 30 ओवर में रन चाहिए, तो ये 90 इसमें घटाओगे, 90 घटाओगे तो 192 आएगा बटा 30 भाग दो, 6.4 इज द राइट आंसर. अब बताइए, देखिए देखिए लाइव देखिए, आया कि नहीं आया एसएससी सीपीओ एसआई में। फिर से देखिए वंस अगेन देखना, ये वही क्वेश्चन हो गया जो थोड़ी देर पहले हम लोग सीजीएल मेंस में देख रहे थे। कहता 15वीं पारी में Prakash Sir ने 92 रन बना दिए, तो 14 पारी में कितने बनाए ये समाज को नहीं मालूम, बट Prakash Sir ने पंद्रहवीं में पंद्रहवां मैच खेला और 92 रन बना दिए। कहता है प्रभु आपके 92 बनाने से औसत 4 बढ़ गया, पहले x था तो अब x प्लस चार हो गया, तो 4 कितने लोगों का बढ़ा, 14 लोगों का। 14 चौको छप्पन, छप्पन कम कर दो।
बारह में से छह आया, आठ में से पांच, तो ये तीन आया। तो कहता पंद्रहवीं पारी के बाद औसत क्या है, तो छत्तीस इज द राइट आंसर। भाई पंद्रहवीं बारी पारी के बाद जो औसत है वो क्या है, वह छत्तीस है और छत्तीस इज द राइट आंसर। बोलो बोलो, टेल टेल, खुशी तो मिल रही है। चलिए 141 के बाद 142, ठीक है प्यारे दोस्तों, इस किताब का मेंसुरेशन रिकॉर्ड करके ऐप में ही दिया जाएगा, उस क्लास को यूट्यूब में लाइव नहीं पढ़ाया जाएगा। बढ़िया क्वेश्चन है, समय लगेगा। जैसे आपको हमने ज्योमेट्री पढ़ाया है उसी हिसाब से ऐप में ही मेंसुरेशन पढ़ाएंगे डेली रिकॉर्ड करके। 20 मैचों के लिए क्रिकेटर का औसत स्कोर बावन रन है। 20 मैचों के लिए औसत बावन रन है। पहले समझो, उसका अधिकतम स्कोर उसके न्यूनतम स्कोर से 120 रन अधिक है। यदि इन दोनों पारियों के निकाल दिया जाए तो बाकी 18 मैचों में उसका औसत 50 है। इससे पहले वाले सेशन में बताया था कि देखो 18 मैच में एक तरीके से देखा जाए उसका औसत 50 है, लेकिन 20 मैच में उसका औसत कितना है, बावन है। तो यहां पर दो पारियां इंक्लूड हो गई भाई, दो पारी इंक्लूड, दो यहां पर और यहां पर दो बढ़ गया। पहले बोलो हां, उल्टा कर सकते हो, नॉट ए बिग डील। हमने आपको सिखाया था इस दो का गुणा इस बावन में करना है और इस 18 का इसमें, और हमने कहा था अगर इधर प्लस है तो प्लस का सिंबल लेना है। बावन दूना एक सौ चार ये हो गया, अठारह दूनी छत्तीस, यानी 140 रन ये एक्स्ट्रा हो जाएंगे। और ये 140 रन वो कौन से हैं जो दो मैच निकाले गए, क्योंकि देखो 20 मैचों का औसत बावन है, उसका अधिकतम स्कोर और न्यूनतम स्कोर 120 रन है, इन दोनों को हटा दो तो 18 मैच का 50 है, तो हमने वो दोनों निकाल लिए 140। अब हमसे कह रहा है कि प्रभु, क्या कह रहा है कि प्रभु 120 रन का अंतर है, 120 रन का अंतर है, यही बोल रहा है कि नहीं बोल रहा? तो ऐसा करो एक सौ, 120 का अंतर तो मोटा मोटा एक दस होगा, एक 130 होगा, तभी 120 का अंतर होगा। तो कहता है भैया अधिकतम बता दो, तो अधिकतम तो 130 ही आएगा।
किसी को कभी ये चीज निकालना हो, 140 है, 70 70 बांट दो, 120 का आधा 60, तो 60 इधर घटाओ, 60 इधर जोड़ दो, देवता ये 10 हो जाएगा और ये 130, दोनों का अंतर 120। ठोको लाइक बोलो हाँ। कोशिश यही है कि आज इस चैप्टर को वेल मैनर कंप्लीट किया जाएगा। डीआई के लिए अभी पेशेंस रखो, सोचेंगे, ठीक है, डीआई के लिए अभी पेशेंस रखो। तो I hope ये चीज आप समझ गए होंगे, ठीक है। देखिए हम रिकॉर्ड उसी चीज का करते हैं जिसमें हमें बिल्कुल आराम से स्लो वर्जन में पढ़ाना है, जहां हमें कमेंट नहीं देखना है। इन क्लासेस में हम कमेंट देख के पढ़ाते हैं, बाकी में नहीं, समझ गए? आपके कमेंट देख रहे हैं, तो ये चीज आप समझ गए। तो ये एक प्यारा सा क्वेश्चन था जिसे मोहब्बत से बता दिया गया। अब ये फिर से उसी पैटर्न पे क्वेश्चन आ गया, धैर्य रखते और सीखिए। कहता है क्रिकेट खिलाड़ी का 20 मैचों में औसत 35 है, यदि पहले 12 मैचों का औसत 45 है तो अंतिम 8 मैचों का। अब एक चीज देखो, 20 मैचों का औसत 35 है, पहले 12 का और अंतिम 8 का, चाहो तो रेशियो ले लो थ्री इज टू टू, तो 4 से हमने काटा, एक तरीके से हमने रेशियो ले लिया, 4 से काटा तो ये भी कट गए, ये 4 से कटे तो ये भी कट गया ना 4 से, भाई 3 2 5 ही तो हुआ, फिर फिर ये वाला कंडीशन चलेगा ना 35 में, समझ गए। तो कहता है 12 मैचों का औसत 45 है, तो ये वाला 45 हो गया, 12 इधर था, इस वाले का एक्स यही पूछा गया, 45 त्यां 135 होता है, 2 इंटू एक्स तो ये 2x होगा, और 5 का 35 में गुणा 175 होगा। मेरे प्यारे दोस्तों 2x ऐसे इसको घटा दो, 40 आएगा, तो x बराबर किसके, 20 के। The right answer of this question 20 आएगा। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, 20 इज द राइट आंसर, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन को आप धीरे धीरे जब सीखते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है। बोलो मगर प्यार से, ठीक है। और ये तरीका हमने बहुत बार सिखाया है, पूरे सिलेबस में जबरदस्त बताया है, ठीक है। चलिए दोस्तों 143 के बाद 144 नंबर।
CHSL का एक प्यारा क्वेश्चन, और देखिए अभी सेम पैटर्न का यही सब सीखना होता है, सेम पैटर्न का सीजीएल मेंस में, सीपीओ में, ठीक है, अब लो CHSL में यही सीखना है कि क्वेश्चन वही है, तरीका समझो। कहता है Prakash sir ने 11वीं पारी में 77 रन बना दिए, बोलो हाँ, तो 10 पारी में कितने बनाए किसी को नहीं मालूम, पर 11वीं पारी में Prakash sir ने 77 रन बना दिए। तो कहते हैं कि प्रभु औसत 3 बढ़ गया, यानी पहले x था अब x प्लस तीन हो गया, यही ना। और बाकी प्रकाश मेथड ये 3 है, तो ये कितने लोगों का बढ़ा? सीधी सी बात 10 लोगों का, 10 क्या है 30 कम कर दो भाई, एक बंदा 3 लड्डू खाता है, 10 बंदे 30 लड्डू खाएंगे, तो ये 47 आ गया। बात का औसत बताइए, 47 इज द राइट आंसर. पूर्णतः किताब से हटकर सॉल्यूशन, सीखने वाला बंदा चाहिए, सीखने वाला चाहिए, सीखने वाला। 144 के बाद 145 mts का क्वेश्चन, डरना नहीं है, सीखना है, मैच पे ही है। कहता है एक टीम ने 30 ओवर में 156 रन बनाए और 50 ओवर में 275, अगले 20 ओवर में उसे प्रति ओवर कितना रन बनाया। एक चीज देखो, तो 50 ओवर में उसने 275 बनाए और 30 ओवर में उसने 156 बनाए, ये घटा दो और इन दोनों का अंतर 20 ओवर का औसत चाहिए। 15 में से 6 गया 9 आया, 16 में मतलब 6 में से 5 गया 1 आया, और ये 119 बटा 20 भाग दो, ऊपर वाले को क्या करो, भाग देना पड़ेगा ना मेरे भाई, ऐसा कर लो, भाग दो, 5 ऐसे, 15 19 18, 5.95 is the right answer of this question. 145 का आंसर 5.95 हो जाएगा। सिंपल सा है, आप मोटा मोटा समझो, मैच में 50 ओवर होते हैं, 275 रन बनाए, 30 ओवर में 156 बनाए, तो जो बचेगा इनका घटा वो 20 ओवर में बनाएगा रन बनेंगे। 119 रन 20 ओवर में बनाए, 20 से भाग दोगे, 5.95 is the right answer of this question. अरे ठक लाइक बोलो हाँ। सीजीएल की प्रिपरेशन कैसे करें उसको बाद में समझेंगे, अभी देवता पढ़ लो, ये सब सीजीएल का ही है, ठीक है। सारे फर्जी बातें, फर्जी डिस्कशन अब इसे कहते हैं, वो अंत में करते हैं, अभी सिर्फ पढ़ाई पर फोकस।
146 नंबर क्वेश्चन, जी हां, एसएससी जीडी का कहता है 5 plus 5 plus 5 and so on 200 बार है और 8 प्लस 8 प्लस 8 100 बार है का औसत ज्ञात कीजिए। तो ये 5 कितनी बार है? 200 बार है, तो योग करोगे। 8 कितनी बार है? 100 बार है, बोलो हाँ। औसत तो 200 और 100 टोटल कितना हो गया? 300। और औसत चाहिए यानी AVERAGE देवताओं, ये 10 हो गया और ये 8, 18 बटा 3 यानी 6 is the right answer. SSC GD का क्वेश्चन, जी हां, रिपीट होते हैं क्वेश्चन, ये बात याद रखना। प्यारा क्वेश्चन mts का फिर आ गया, कहता है 50 रुपए, इंग्लिश में पढ़ लो, 30 KG of rice costing 50 rupees per KG, यानी 30 केजी एज ए क्वांटिटी है और रुपया है 50 रुपया, ये बात को समझो। Is mixed with 20 KG of rice 60 rupees, यानी 20 केजी चावल 60 रुपया किलो वाले में मिलाए जाते हैं। What is the average cost of mixture per KG? बड़े प्यार से हम बता देंगे, आप भी खुश हो जाओगे। कुछ नहीं करना, ये जीरो से जीरो हटा दो बस, ये 150 हो गया, ये 120 हो गया और 3 2 5 से भाग दे दो, चाहो तो ऐसे काट दो, ये 30 बार में गया, ये 24 बार में गया। 54 इज द राइट आंसर। ठोको लाइक बोलो हाँ। और बहुत से तरीके हमने ऑलरेडी बताए हुए हैं, ऐसा नहीं कि हम यही तरीका बता रहे हैं, हमने आपको कई सारे तरीके बताए हुए हैं। तो इसका आंसर 54 आएगा। प्यारे दोस्तों, सीजीएल ने ये क्वेश्चन भी, ये भी एक नई वैरायटी है इसकी, ठीक है, ये अभी हम 3 से 4 बार करेंगे। देखा जाए जब बार बार आए तो चीजों को समझ लेना चाहिए कि हम तेजी से कैसे करेंगे। समझ गए? पहले बोलो हाँ। जब बार बार आए तो तेजी से समझ लेना चाहिए। कहता है तीन संख्याएं इस प्रकार है कि यदि किन्हीं दो संख्याओं के औसत को तीसरी संख्या में जोड़ा जाए तब योग इतना इतना इतना, तो मूल तीन संख्याओं का औसत। मेरी बात को समझना एक बार बेसिक, क्योंकि बिना बेसिक अब बताओ इसमें हम कौन सा नया रूल ला के धर देंगे। बस ये कि बार बार करेंगे तो हमें मालूम है कि इनको डबल करो, डबल करने के बाद योग करो, 4 से भाग दो तो वो तीनों का योग आया, फिर 3 से भाग आंसर आया। जो बार बार आए तो ऐसे करो, वरना समझदार हो।
तो तो अभ्यास पे डिपेंड है। अब देखो मैं करके दिखाऊंगा, ऐसा नहीं है। तीन संख्या एक्स वाई जेड, कहता है तीन संख्या इस प्रकार है, किन्हीं दो संख्याओं के औसत को तीसरी संख्या में जोड़ा जाए। यानी पहले हमने एक्स वाई का औसत लिया और तीसरी संख्या यानी जेड में जोड़ा गया, पहले बोलो हां, तब 168 आ गया, 168। फिर दो संख्या वाई जेड का योग कर लो इनका, तो अब यहां पर x ऐसे तो 174 आ गया, फिर ऐसे वाई जेड हो गया। अब जेड एक्स कर लो और योग कर दो, जेड एक्स भाई जेड एक्स वाई सही है, साइक्लिक क्रम है, तो ये 180 आ गया। देखो मोटा मोटा अगर आप जोड़ना चाहो तो आप किताब से हटकर भी जोड़ सकते हो, ये नहीं कि किताब ही वाला जोड़ो, आप मोटा मोटा देखो, मोटा मोटा x by two x x by two, तो ये एक्स बाई टू एक्स और एक्स बाई टू, तो ये टू एक्स हुआ ना। Similarly y by two y by two और ये वाई, तो ये टू वाई हुआ ना, बोलो हाँ। Similarly z z by two z by two, तो ये टू जेड ही हुआ ना, बोलो हाँ। तो अब इनको ऐसे ही जोड़ लो, डबल ट्रिपल करने की जरूरत नहीं, फिर दो से भाग दे दो। तो ये तो आपकी सोच पे डिपेंड है कि आप कैसे सोच रहे हैं। तो आप समझ गए होंगे, इनका जो योग करोगे वो two times x plus y plus z आएगा, और यहां जोड़ लो आठ चार बारह, दो एक हासिल, सात छह तेरह एक चौदह, चौदह आठ कितना, चौदह आठ कितना, चौदह आठ कितना, बाईस, दो हासिल, तीन दो पांच, पांच सौ बाईस। अब x plus y plus z क्या होगा, दो से भाग दो तो छब्बीस, दो सौ इकसठ होगा। अब हमसे कहता है प्रभु देवताओं क्या मूल तीन संख्याओं का औसत क्या होगा, यानी तीन से भाग दोगे तो तीन से भाग दो, तीन से भाग आठ त्रिका चौबीस, फिर इक्कीस सत्तासी, eighty seven is the right answer. तो किताब से आप बच गए और चीजों को प्रॉपर कर लिए। तो ये आपकी मेहनत पे डिपेंड है कि आप कैसे सोच रहे हो और कैसे कर रहे हो। तो right answer of this question 87। अभी दो से तीन बार ये क्वेश्चन फिर आएगा, फिर हम बताएंगे, किसी को कोई कष्ट नहीं होगा क्योंकि पहले भी ऐसा क्वेश्चन कराया है। बोलो हां।
दोस्तों अभ्यास कीजिए, धीरे धीरे बढ़ते रहिए। अब देखिए ये सीजीएल का प्यारा क्वेश्चन, टफ नहीं है ना, इतू सा भी टफ नहीं है, पढ़ो। कहते चार अलग अलग धन संख्या आरोही क्रम में, यानी असेंडिंग ऑर्डर, बढ़ते हुए क्रम। तो मान लो भाई ए बी सी डी, ठीक है, सभी चार संख्याओं के औसत का एक तिहाई। अब चार संख्याओं का औसत तो इन चारों का योग वन थर्ड, यानी अच्छा एक सेकंड, चार, सभी चार संख्याओं के औसत का एक तिहाई, मतलब ये च-, ये इसका औसत हो गया और एक तिहाई बोला गया, दैट्स वाई इस वैल्यू का वन बाई थ्री करने को तो मैं वहां लिख देता पर नहीं। इनमें से सबसे बड़ी संख्या से 19 कम है, यानी ये डी से 19 कम है, तो इसको आप सॉल्व करो, कुछ नहीं है, अभी इसको सॉल्व कर लेंगे। This is the equation number one, क्योंकि ये इक्वेशन ही है, अभी इससे नहीं होगा। कहता पहली तीन संख्याओं का औसत 12 है, पहली तीन संख्याओं का औसत क्या है, 12 है, यानी बच्चा A B C by three बराबर 12 के, यानी बारह तिहाई छत्तीस, ये वैल्यू किसकी हो गई, ए बी सी की वैल्यू हो गई 36। तो 36 प्लस डी, चार तिहाई बारह ऐसे, डी माइनस उन्नीस। बड़े प्यार से सीखेंगे, 12 से भाग दोगे ये 3 आएगा, ऐसे रहने दो, या 19 को इधर लाओगे तो प्लस का 19, भाई इससे भाग दिया 3, 19 इधर लाए तो प्लस का, अब ये डी ऐसे और डी माइनस बारह, यानी ग्यारह डी बाई बारह, ग्यारह से ये गया दो बार में क्योंकि 22 हो गया, 12 दूनी 24, ये डी की वैल्यू हो गई। हमसे कहता है देवता सबसे बड़ी संख्या, तो वो डी ही होगा क्योंकि असेंडिंग ऑर्डर में है, बढ़ते क्रम में। 24 इज द राइट आंसर। तो आपको मेन फोकस क्या करना था, पहले ये लाइन लिखनी थी, दूसरी ये लाइन, फिर एबीसी की वैल्यू हमें मालूम चल गई, बारह तिहाई छत्तीस उठा के रखो, और ये कैलकुलेशन है डी की। समझ गए? बोलो मगर प्यार से। चलिए धन्यवाद सभी प्यारे दोस्तों को। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और आंसर बताते रहिए। चलिए दोस्तों बहुत अच्छे से पढ़िए और चीजों को सीखिए। अब जैसे ये mts का क्वेश्चन क्या कहता है, 50 लोगों के लिए एक, अच्छा ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ये क्वेश्चन अच्छा है, मैं बचपन में इसको r s aggarwal में पढ़ा था इसी पैटर्न का। वहां 9 लोग किसी पार्टी में जाते हैं, अभी भी r s aggarwal की किताब में ये होगा AVERAGE का क्वेश्चन, मतलब इसी पैटर्न का। ये तो हटकर है, बढ़िया क्वेश्चन आज की डेट में।
मतलब जिंदगी का क्वेश्चन है। कैसे? 50 लोगों ने एक पार्टी का आयोजन किया, उन्हीं के खर्चे पे किया गया, मतलब 50 लोग और उन्हीं के खर्चे पे पूरी पार्टी अरेंज थी। उनमें से 48 लोगों ने 950 रुपए का भुगतान किया, जबकि अन्य दो ने समूह के औसत व्यय से 1200 रुपया अधिक का भुगतान किया। खर्चा किया गया कुल व्यय। देखो ऐसा होता है, जो भी पार्टी अरेंज करता है उसका पैसा ज्यादा लग जाता है भाई, सबको लाना ले जाना, उसका दोस्ती यारी में कोई पैसा नहीं देता, ठीक है, नहीं देता, ये बात हकीकत है। आप करके देखो, एक पार्टी अरेंज करो, खुद ही ऑर्गेनाइज करो, हाँ वो बात अलग है कि तुम घपला कर जाओ तो, तो फिर कोई बात है नहीं। ईमानदारी वाला सिस्टम कि सबको मालूम है क्या क्या होगा, तो तुम्हारी गाड़ी का जो पेट्रोल है वो तो तुम्हारी जेब से ही लग जाएगा ईमानदारी में। समझो, पार्टी में 50 लोग थे, सबको 950 का भुगतान करना चाहिए था, पर किया कितने लोगों ने? उनमें से 48 लोगों ने 950 का भुगतान किया, जबकि अन्य दो ने औसत व्यय से 1200, यानी अन्य दो ने माना औसत x था तो इन लोगों ने x के साथ साथ 1200 एक्स्ट्रा पे किए। तो ये कितने लोगों ने एक्स्ट्रा पे किए? दो लोगों ने, यानी 2400 रुपया दो लोगों ने एक्स्ट्रा पे किए। और ये किनके कारण पे किए? इन 48 लोगों को। तो कद्दू कटेगा सब में बटेगा, 48 से भाग दो, मतलब इन दो लोगों ने 48 लोगों का 50-50 रुपया अपनी जेब से लगाया। बोलो हाँ। तो कहता है खर्च किया गया कुल धन कितना है, कुल धन कितना है, खर्च किया गया कुल धन कितना है। तो अब 50 रुपया इसमें जोड़ दो तो 1000 रुपया हो गया। ऑन एन AVERAGE 50 लोगों का औसत 1000 रुपया, तो बस 50 का गुणा करोगे 50,000 का बिल आया। फिर से समझो, क्योंकि बहुत से बच्चे कंफ्यूज आ गए होंगे, क्योंकि मैं किताब से हटकर ही पढ़ाता हूं इसको, ठीक है, मेरी आदत है, मैं क्या करूं। और अच्छा क्वेश्चन है, एक बार फिर से समझेंगे। अच्छे क्वेश्चन पे तो हम वैसे भी फिदा रहते हैं, आराम से पढ़ाते हैं। 48 लोगों ने 950 रुपए का भुगतान किया। एक एक वर्ड सुनना, 48 लोगों ने 950 का भुगतान किया, दो लोगों ने औसत, अब ये औसत 950 नहीं है, औसत से 1200 अधिक पेमेंट किया। तो देखा जाए औसत, देखो भुगतान 950 किया गया, पर औसत x है और दो लोगों ने x के साथ साथ 1200 एक्स्ट्रा दिए। तो 1200 एक्स्ट्रा कितने लोगों ने दिए? दो लोगों ने एक्स्ट्रा दिए, ये तो दिए ही दिए, और ये अपने मित्रों के कारण, तो 1200 दूना 2400 रुपया एक्स्ट्रा गया।
और ये किसके लिए गया? ये 48 लोगों के खर्चे गए, क्योंकि जो हमने एक्स्ट्रा पेमेंट किया दो लोगों ने, वो 48 लोगों में जा रहा है। यानी इन दो लोगों ने 50-50 अपने दोस्तों का स्वीकार किया, तो 950 में 50 जोड़ेंगे तो 1000 रुपया पेमेंट सबका आना है। 50 लोग हैं, 50 गुणे हजार, 50,000 का बिल बन गया। ठीक है, पहले बोलो हाँ। 50,000 is the right answer of this course. चलिए, 50,000 is the right answer of this question. मैंने कोर्स शायद बोल दिया, ठीक है, कोई बात नहीं। बहुत प्यार से, बहुत आराम से हर एक चीज आपको सिखाई जाएगी, ज्यादा से ज्यादा। ये भी है, ये नहीं कि सिर्फ यही किताब, ये तो किताब का तो कोर्स लिया है, बाकी एक्स्ट्रा भी चीजें हम देते रहते हैं कि पढ़ लो, सिलेक्शन ले लो। बढ़िया क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन। ये क्वेश्चन देखिए, ये mts का क्वेश्चन है, देख लो, देख लो गौर से, जो कहते हो कि नहीं, देख लो ये mts का क्वेश्चन है, कितना बड़ा। अब पेपर में बच्चा दो लाइन पढ़ने की आदत डालता नहीं है, 3 3 6 2 8, 8 लाइन का क्वेश्चन mts में, हमारे जैसे लोग तो छोड़ ही देंगे, सीधी सी बात नहीं, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, एक बार अगर सही से पढ़ लिया। देखो ऐसा होता है गांव देहात में क्या है कि पहले अगर बुजुर्गों में जाएं तो जैसे दादा, जैसे आपके मान लो नाना नानी जिंदा है, तो नाना नानी जिंदा है तो पूछा जाए कि भैया आपकी उम्र क्या, तो एग्जैक्ट उम्र वो लोग नहीं बता सकते, एग्जैक्ट नहीं बता सकते। तो मालूम चला नानी की बहन से पूछ रहे हैं तो कह रहे हैं इनके 74 से 80 साल के आसपास होंगे। मालूम चला किसी और से पूछ रहे हैं, उन्होंने ऐसे मतलब एक नियर अबाउट का बताया, एग्जैक्ट नहीं बता पा रहे। हमें यहां पर एग्जैक्ट लाना है एक तरीके से समझो, पर यहां पर वेट का बात हो रहा है, उम्र की बात नहीं, पर हम आपको सही ज्ञान दे रहे हैं, समझो। किसी व्यक्ति को स्वयं के वजन के बारे में अनुमान लगाने के लिए कहा गया, भाई किसी को मालूम नहीं है, आदमी देखकर बताता है। उसने अनुमान लगाया कि उसका वजन 70 केजी से अधिक लेकिन 80 केजी से कम है। देखो 70 से अधिक है और 80 से कम, जैसे मान लो Prakash sir ही हैं, कम वेट नहीं, मेरा भी 80 के आस पास होगा, हम आपको बताएं मोटा बहुत हो गया हूं मैं। मैंने अपना अनुमान लगाया कि मेरा 70 से ज्यादा है और 80 से कम है, ये मैंने मान लिया। मैं अपने एक प्यारे से मित्र के पास गया, तो भाई तराजू तो है नहीं, तो मैं गया मित्र के पास तो कहता है दोस्त ने उसके वजन का अनुमान 74 से 84 के बीच, तो कुछ लोगों को हम ज्यादा मोटे लग रहे हैं, तो वो कहता है कि यार नहीं, तुम्हारा वेट 74 से चौरासी के बीच है, ये मेरे मित्र ने बताया। फिर मैं मम्मी के पास गया, तो जानते हो मम्मी तो कभी ये कहेंगे नहीं कि बच्चा मोटा हो गया, ये मम्मी नहीं कहती, इसीलिए क्वेश्चन में भी वही चीज है। मम्मी कहती है नहीं, उसकी माता ने कहा कि उसका वजन 78 केजी से कम है। ये दोस्त लोग तुम्हारे फर्जी बता रहे हैं, तुम्हारा 78 से कम है, क्योंकि मम्मी जानते हो वेट ज्यादा बताएंगी नहीं, कम है, 78 से कम है। ये मानते हुए कि वजन एक पूर्णांक संख्या है, तो तीनों ने सही अनुमान लगाया था। तो संभावित वजन का औसत क्या है? अब यहां देखो प्यार से देवताओं, देखो यहां वाली लाइन को अगर देखा जाए तो 74 से ही देखना पड़ेगा, क्योंकि 70 से ज्यादा, अब ये 74 तो हम ऐसा तो है नहीं कि 71 72 73 ले लें, 74 ज्यादा 78 से कम, तो कौन कौन संख्या आती है? 75 आती है, 76 आती है और 77 आती है, क्योंकि इस रेंज में आप यही, क्योंकि इसी इसी रेंज में आप हो जाएगा हमारा। सर ऐसा क्यों भाई 80 से कम, क्योंकि तीनों राइट हैं, ये बोला गया तीनों राइट है तो मम्मी गलत हो नहीं सकती, तो 78 से कम ही में आओगे, तो इधर वाले में 78, अब इधर वाले में 74 से ज्यादा, ये चीज है। और 75 76 77 ये हमारा क्या इंटीजर वैल्यू है, 3 से भाग दोगे तो इनमें 3 से भाग तो ये 76 ही आएगा। 76 केजी मेरा वेट है। तो बस समझदार हो, बढ़िया क्वेश्चन इसीलिए कहते हैं, बढ़िया से पढ़ेंगे, प्यार से सीखेंगे, बहुत कुछ सीखेंगे। चलिए एक बच्चा लगा हुआ है बस यही बुलवाने के लिए कि राधे राधे बोल दो। अरे भैया ये सब कहने वाली बात नहीं है, ठीक है मेरे प्यारे दोस्त, पढ़ लो तो कष्ट हो जाएंगे तुम्हारे आधे, और बोलो राधे राधे, ठीक है। अब पढ़ लो मेरे भाई। 76 इज द राइट आंसर. कहता है तीन धनात्मक संख्याएं यदि उनमें से किन्हीं दो संख्याओं को औसत, थोड़ी देर पहले ऐसा क्वेश्चन हमने देखिए लाइव में दिखाता हूं, लाइव, इसीलिए कहते हैं किताब ऐसी लगाओ जिससे आपका सिलेक्शन हो। सेम पैटर्न का क्वेश्चन SSC CGL में पूछा गया, जो लोग कहते हैं कि नहीं why this Kolaveri, देख लो। और सेम पैटर्न का क्वेश्चन अब mts के एग्जाम में पूछा जा रहा है, तो एसएससी में क्वेश्चन का कोई वो नहीं है। देखिए <laughs> तीन धनात्मक संख्या जी, इनमें से किन्हीं दो संख्याओं का औसत तीसरी संख्या जोड़ा जाए, यानी x प्लस वाई बटा दो और तीसरी संख्या z जोड़ा जाए अड़सठ, सेम एज है y प्लस z का आधा एक्स, ये चौहत्तर, सेम ऐसे z प्लस एक्स का हाफ और ये y और ये अट्ठानवे। थोड़ी देर पहले ही हमने बताया था कि बच्चा इसको जब जोड़ोगे तो z, z by two, z by two यानी टू जेड होगा, टू एक्स होगा, तो सब टू टू बार सब आएंगे, पूरा बताया था। तो two bar x, two bar y, two bar z, इनको जब जोड़ते हो, इधर जोड़ लो, आठ चार बारह, आठ बीस, दो हासिल, सात छह तेरह, नौ बाईस, तेरह नौ बाईस ही होता है, बाईस दो पच्चीस, ढाई सौ आ गया। यानी एक्स वाई जेड का जो योग आया है वो 125 आया है। अभी खेल गया, अब ये सीजीएल से टफ हो गया क्वेश्चन, हाँ सीजीएल से टफ हो गया। अभी देखो कैसे, पहले बताओ यहां कोई कष्ट नहीं, आठ चार बारह, आठ बीस, जीरो दो हासिल, आ, आठ सात पंद्रह, पंद्रह नौ, पंद्रह नौ चौबीस होता है मेरे भाई, दो सौ चालीस होगा, आठ चार बारह, आठ बीस, जीरो दो हासिल, छह दो आठ, आठ सात आठ सात पंद्रह, पंद्रह नौ चौबीस, ठीक है। X plus Y plus Z का जो योग आएगा वो 120 आएगा। अब यहां पर खेल गया, इसको समझो, देखो यहां खेल है, यहां आपको एक्स वाई जेड निकालने को बोलेगा, क्योंकि सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्या का औसत क्या होगा, यहां और खेल गया। अब पहले आपको सबसे छोटी निकालनी होगी, सबसे बड़ी, उसके बाद औसत। तो ये mts का सीजीएल का भी चाचा जी हो गया, सीधी सी बात है, क्योंकि हमें सब निकालना पड़ेगा। सर कैसे निकाले? गहरी सांस लेके निकालो, डरना नहीं है, लड़ना है, आंसर निकालना है। अब देखो यहां बढ़ गया क्वेश्चन, अगर मैं यहां से देखूं तो x plus y plus two z अड़सठ का दुगना, तो आठ दूनी सोलह, एक सौ छत्तीस आया, ये टू जेड होगा एक सौ छत्तीस। तो एक्स वाई की वैल्यू, एक्स वाई की वैल्यू पहली बार में एक सौ छत्तीस माइनस टू जेड प्लस का जेड बराबर एक सौ बीस, तो अठारह ये जेड यानी जेड बराबर आ गया नौ। सभी लोग कमेंट करके बताओ कि जेड बराबर कितना आएगा। देखिए मेहनत का खेल है और एक गलती तो मालूम चला हम सब लोग जूझ रहे हैं।
नहीं z बराबर 9 नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, 136 में 120 गया ना, तो z बराबर 16 आया, इसमें कहां से 9 आ गया? सस्ता नशा कर रहा हूं क्या मैं भी? <laughs> Z बराबर 16, पहले बोलो हाँ, कुछ छोटा करना पड़ेगा, ज्यादा ही बड़ा है। चले, तो z हमारा आ गया आपके सामने 16। अब एक और निकाल लेते हैं, यहां वाले में आ जाओ, तो z plus x plus two y, आठ दूनी सोलह, अठारह एक उन्नीस, एक सौ छियानवे। तो देखा जाए x plus y plus z बराबर 120 है, और यहां z plus x की वैल्यू, z plus x की वैल्यू, z plus x की वैल्यू एक सौ छियानवे minus two y plus y बराबर एक सौ छब्बीस, घटा दो तो छिहत्तर आ जाएगा y के, y बराबर छिहत्तर, z बराबर सोलह। तो अब हमें x भी निकालना होगा, क्योंकि हम कैसे डिसाइड करें कि बड़ा है, ठीक है, सबसे बड़ा। तो ये सोलह हो गया, ये छिहत्तर हो गया, छह दूनी बारह, इससे तो आठ आया, और समझ गए ना, बारह तो आठ, अब ये ग्यारह, सात एक आठ, ग्यारह में से आठ गया तीन, यानी अब हमें उस अड़तीस का कोई रोल प्ले नहीं करना है, नहीं अड़तीस नहीं, सात एक आठ, आठ अट्ठाईस होगा, सात एक आठ नौ दस, ठीक है। अब देखा जाए सबसे बड़ा छिहत्तर है, सबसे छोटा सोलह है, इसी का औसत चाहिए, तो छिहत्तर प्लस सोलह, भैया इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं लगा सकते Prakash sir, साफ सुथरी बात है। छह दूनी बारह ऐसे, सात एक आठ एक नौ, बानवे बटा दो, छियालीस इज द राइट आंसर. इस क्वेश्चन का आंसर एक सौ बावन का छियालीस आएगा। कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, आपके सामने ईमानदारी से कराते हुए। अब कहते हो सर अंधी मार दो, तो अंधी हम नहीं मार सकते, हमने तो एक एक वैल्यू सॉल्व किया है, ठीक है, एक एक सॉल्व किया है। देखिए कभी कभार पेपर में देखो, आप देखो SSC CGL वाला आसान था जो थोड़ी देर पहले बताया, mts वाला ऐसा कैलकुलेटिव आ गया कि पेपर खराब कर दे। देख लो, ये क्वेश्चन सीजीएल में आया जहां कोनो ज्ञान नहीं पूछा गया, देख लो 4/6/2019 में, और सेम क्वेश्चन किसमें आ गया, mts में आ गया। कैलकुलेशन बना दी मेरे भाई, जूझना पड़ा भाई, क्या करूं, बढ़ गई कैलकुलेशन, क्योंकि यहां पर कह रहा है सबसे बड़े और सबसे छोटे का औसत बताइए, तो ऐसे कौन सा हम लॉजिक मार दें अंधी वाला, ठीक है। चलिए I hope you guys understand. एक सौ बावन नंबर सीखना पड़ेगा, अब सारे आसान है एक आध को छोड़कर। आज ही ये चैप्टर कंप्लीट होगा। चार संख्याओं में प्रथम तीन संख्या का औसत 16 है, अंतिम तीन संख्याओं का 15 है, अंतिम संख्या 21 है, तो प्रथम क्या? देखो चार संख्याओं में प्रथम तीन संख्याओं का, तो ए बी सी का औसत सोलह तेरह अड़तालीस हो गया भाई, सोलह तेरह अड़तालीस, अंतिम तीन तो ए हटा दो, बी सी डी का योग 21, बी अंतिम तीन का 45, तो ये 45 हो गया। इन्हीं को घटा दो मेरे प्यारे दोस्तों, बी से बी गया, सी से सी, मतलब ए माइनस डी बराबर तीन के, 48 में 45 गया तीन। कहता अंतिम संख्या 21 है, तो प्रथम बता दो, 21 में जोड़ दो, प्रथम 24। तो ऐसा भी क्वेश्चन mts में आता है, तो आसान भी आता है और टफ भी आता है, बोलो मगर प्यार से। प्यारा क्वेश्चन सीजीएल का, टफ नहीं है, थोड़ी देर पहले से हम लोग ये लोग सीख रहे हैं, हाँ सीख रहे हैं तो सीख रहे हैं मेरे भाई। कहता है 45 विद्यार्थियों के औसत 66 पाए गए, यानी 45 कैंडिडेट का जो ऑन एन AVERAGE है वो 66 है। कहता है प्रभु क्या कहता है, यानी दो विद्यार्थी जिनके बयासी और 46 के स्थान पर गलती से 28 64 लिए गए, करने थे बयासी छियालीस, किए गए 28, तो ये ज्यादा है, यानी यहां प्लस का सिंबल आएगा। ऐसा करो 6 2 8 ये 8 4 108 और ये 6 8 12 92 घटाओ, ये 6 आया 16, 16 अंकों का खेला हो गया, 16 बटा 45, सही है ना? 8, ओहो देखो देखो देख रहो क्या हो रहा है, फिर भी हम बताएंगे कुछ भी हो। 6 2 8 8 4 12, 8 4 12 का 2, 6 2 8 1 9, 92, 8 में से 2 गया 6 आया, 8 में से 2 गया 6, 12 में से 9 गया 3 आया, 36 आएगा, 16 नहीं 36। अब ये 36 एक्स्ट्रा आया, कितने लोगों को बटेगा? 45 लोगों को बटेगा, क्योंकि कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, बताया हुआ है। इसको समाज 4/5 के नाम से आता है और 5 से भाग दोगे तो 0.8 आएगा। इसका राइट आंसर 66.8 हो जाएगा। बोलो मगर प्यार से।
66.8 is the right answer. चलिए, ब्लॉग अच्छा लगा, धन्यवाद। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मेहनत से बनाया था ब्लॉग, वो तो आपने देख ही लिया होगा, ट्रैवलिंग वाला माय फर्स्ट ब्लॉग, बहुत मेहनत से बोर्ड दे के आया मैं। हाँ, कहता है 27 संख्याओं का औसत शून्य है और उनमें से अधिकतम कितनी संख्या शून्य से बड़ी होंगी? 26। ऐसा क्वेश्चन हम करा चुके हैं, आप मोटा मोटा समझो। मान लो तीन संख्या है ए बी सी और कह दे कि औसत क्या है, AVERAGE जीरो है, तो उनमें से अधिकतम कितनी संख्या शून्य से बड़ी होंगी? सीधी सी बात है, शून्य से बड़ी तो बी भी हो जाएगी, सी भी हो जाएगी, और जो ए वाला होगा, ए वाला वो इन दोनों के योग का, योग के बराबर और माइनस का सिंबल। तो कहीं ना कहीं आप मोटा मोटा समझो, जैसे कह रहा 27 संख्या है, उनमें से अधिकतम कितनी शून्य से बड़ी होंगी, तो 26 शून्य से बड़ी कर दो, और जो 27वीं होगी वो उन छब्बीसों का योग का और आगे माइनस का सिंबल। तो ये कॉमन सेंस का क्वेश्चन है। 26 is the right answer, common sense. CPO का क्वेश्चन कहते हैं सोमवार, बुधवार, शुक्रवार। सोमवार मंडे, वेनेसडे और फ्राइडे, औसत 41 है, तो 41 थ्री जा 123। फिर कहता है बुधवार यानी वेनेसडे, शुक्रवार और गुरुवार। तो इंग्लिश में पढ़ लो, शुक्रवार को फ्राइडे और गुरुवार को थर्सडे बोलना है। 42 है, 3 का गुणा कर दो 126। कहते हैं गुरुवार का तापमान 43 है तो सोमवार का क्या होगा, यही बोला है, डरना नहीं, घटा देना है। वेनेसडे फ्राइडे कट गया तो मंडे माइनस थर्सडे, अब घटा तो माइनस का 3 ये आया भाई, देखो 123 में से 126 गया तो माइनस का 3 आएगा, बोलो हाँ। कहता है हमसे थर्सडे का तापमान 43 है तो मंडे क्या है, तो ये इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो 40 इज द राइट आंसर। तो मंडे का जो टेम्परेचर होगा बच्चा वो 40 होगा। मंडे का टेम्परेचर क्या होगा, 40 होगा, 40 होगा, 40 होगा, बोलो मगर प्यार से, ठीक है। 156 का आंसर 40 सभी का आ गया होगा, ठीक है। धीरे धीरे पढ़ाते चले जाते हैं, प्यार से सिखाते चले जाते हैं। 156 के बाद 157, बड़ा क्वेश्चन देखने में, कोई बात नहीं, सीखेंगे। कहते तीन व्यक्ति एबीसी वाले समूह का औसत 70 है, यानी एबीसी का औसत यानी एबीसी बाई 3 बराबर 70, तो 70 में 3 का गुणा कर दो 210 योग हो जाएगा। जब इस समूह में डी शामिल होता है तो औसत 60 हो जाता है, यानी अभी तक एबीसी था, अब ए बी सी के साथ डी भी आ गया, औसत 60 हो गया, यानी 60 में 4 का गुणा कर दो, अब टोटल 240। इसका मतलब आप मोटा मोटा देखो ABC ABC same same, यानी डी की वैल्यू यहीं से 30 निकाल लो साइड में, कुछ ना बोलो 30 हो गया। कहता है एक व्यक्ति ई जिसका वजन डी के वजन से 5 केजी अधिक है, तो जो ई है वो डी से 5 अधिक है, यानी 35 केजी का है। ए का स्थान ले लेता है, किसका स्थान? ए का ले लेता है, ठीक है, लेने दो भाई, डी ए का स्थान ले रहा है, लेने दो। कहता है और अब बी सी डी ई का औसत 59 है, फिर से अब बी सी डी का बोल रहा है, बी सी डी ई का औसत 59, तो 59 चौका, यहां 4 का गुणा कर दो, न चौको 36, तीन हासिल 20, 236 हो गया। अब यहां पर आप एक चीज देखो मेरे मासूम से दोस्तों, बीसीडी बीसीडी कह रहा है ए के स्थान की जगह ई ले लेता है, यही बोला गया, हमने कर दिया, आप लाइव देखिए। तो ये चीज सिखाया जाता है, बच्चों को डराया नहीं जाता, सिखाया जाता है। पहले बोलो हाँ सर हम सीख गए, हम हमें भी खुशी मिल जाए, कह दो कह दो कह दो सर सीख गए, बोलो हाँ, नहीं सीखे तो कोनो बात ही नहीं। अब क्या है, बी से बी, सी से सी, डी से डी काट दो, ए और ई का जो अंतर आएगा, ए और ई का अंतर, ए और ई का 240 236 का अंतर कितना हुआ, तो खुल के बोलो 4। जब ई 35 है तो ए 39 हो जाएगा, क्योंकि 39 में 35 जाएगा 4। पहले बोलो हाँ, तो हमें ए भी मिल गया, ई भी मिल गया, डी भी मिल गया। तो हमसे कहता है ए डी का औसत क्या है, तो ए 39 है, डी 30 है और ई 35 है, इसका औसत यानी 3 से भाग दो, निकाल लो मेरे भाई। अब इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, 14 4 104 शायद आ रहा होगा, बटा तीन, तीन त्रिका नौ, नौ चौदह, चौतीस पॉइंट समथिंग, तो 35 इज द राइट आंसर. तो अप्रोक्स में इसका एक सौ सत्तावन का हम लोग 35 आंसर ले लेंगे। कैसा लगा? धीरे धीरे सब पढ़ाते चले जाते हैं। TELEGRAM ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। क्लास खत्म होने के बाद आज इसकी पूरी क्लास की पीडीएफ आपको मिल जाएगा। इस किताब का ये चैप्टर कंप्लीट आज हो जाएगा।
बाकी चर्चाएं होती रहेंगी। ये क्वेश्चन मैंने बताया है कि इस पैटर्न को तैयार करो, लेटेस्ट में पूछा जाएगा क्योंकि ये बार-बार सारे एग्जाम में पूछा जा रहा है। एक क्लास के वर्गों ए और बी विद्यार्थियों का औसत बहत्तर है, इसका कोई यूज नहीं होगा। ए बी के छात्रों का सात और पांच रेशियो है, मतलब ए और बी में जो कैंडिडेट है उनका रेशियो सेवन और फाइव है। कहता है बी में विद्यार्थियों का औसत वजन ए के विद्यार्थियों से बीस परसेंट अधिक है, यानी एक बटा पांच। पहले समझो, ए का अगर पांच एक्स है तो बी का छह एक्स है। इसका अर्थ ये भाई ए का मान लो सौ तो बी का एक सौ बीस, रेशियो लोगे तो पांच और छह यानी फाइव एक्स और सिक्स एक्स। बोलो बोलो, टेल टेल। यदि यदि कक्षा में सभी विद्यार्थियों का औसत बावन है, ओवरऑल बावन है, तो अपना तो नियम समझ गए होंगे। ये पैंतीस एक्स आया, ये तीस एक्स आया, सात पांच बारह का यहां गुणा करोगे तो बावन गुणे बारह आया, मत करो कोई दिक्कत नहीं, पैंसठ एक्स बराबर बावन गुणे बारह, तेरह चौको तेरह पंजे, यानी एक्स बराबर अड़तालीस बटा पांच, अड़तालीस बटा पांच, एक्स बराबर फोर्टी एट बाई फाइव। तो हमसे कहता है वर्ग बी में विद्यार्थियों का औसत, देखिए कई बार सेम पैटर्न का क्वेश्चन कराया इसलिए हम जल्दी करा रहे हैं। बी का औसत तो अड़तालीस गुणे छह बटा पांच, चाहो तो दो का नीचे और दो का ऊपर भी कर लो, बारह अड़तालीसा कर लो, बारह अट्ठे छियानवे, नौ हासिल, बारह चौक अड़तालीस और नौ, अड़तालीस नौ सत्तावन, नीचे दस से भाग दोगे, 57.6 is the right answer. एक एक कैलकुलेशन प्रॉपर वेल मैनर, ठीक है। खुशी तो मिल गई होगी, बोलो बोलो, टेल टेल। एक सौ अट्ठावन के बाद 159 नंबर क्वेश्चन। जी हां दोस्तों, कहता बीस मानों का औसत सत्ताईस और प्रत्येक के मान को तीन से गुणा कर दे, जब तीन से करोगे तो औसत भी तीन से गुणा ही हो जाएगा, इक्यासी आंसर। भाई मान लो कोई संख्या है जैसे दो तीन चार, अब कहते हो इसका औसत तीन है तो तीन है, कहते हो सभी में तीन तीन का गुणा कर दो, तो आप देखो औसत भी तो बढ़ गया ना, तीन गुना औसत हो जाएगा, तो सब में सब में इफेक्ट पड़ेगा ना मेरे भाई, सीधी सी बात है। तो इक्यासी औसत इसका हो जाएगा, कॉमन सेंस का क्वेश्चन। फिर से यही क्वेश्चन कई बार हमने कराया है तो फिर से करा रहे हैं, समझो आज तीसरी बार करा रहे हैं। तीन संख्या इस प्रकार की यदि इनमें से किसी दो संख्या का औसत तीसरी संख्या में जोड़ा जाए, यानी x plus Y का जो AVERAGE है वो तीसरी संख्या z में जोड़ा जाए तो एक सौ चौसठ। सिमिलरली y और z का जो औसत है वो किस में जोड़ोगे, x में जोड़ोगे तो एक सौ अट्ठावन। सिमिलरली z plus x का जो औसत है वो y में जोड़ोगे तो एक सौ बत्तीस। सभी का योग करो, सभी का योग इधर। तो अभी बताया था कि इसको जब जोड़ोगे तो टू टाइम्स एक्स आएगा, टू टाइम्स वाई और टू टाइम्स जेड आएगा। यहां देखो आठ दो दस आठ अट्ठारह हासिल एक, छह पांच ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह एक पंद्रह हासिल एक, तीन और एक चार, चार सौ अट्ठावन। अगर मैं x plus y plus z करूं तो चौवालीस का बाईस और ये नौ, और हमसे कहता है कि प्रभु औसत बता दो, तो तीन से यहां भाग, तीन से यहां भाग, भाग दोगे तो दो सौ पच्चीस यानी पचहत्तर सही, पचहत्तर सही छिहत्तर है, सात इक्कीस, जोड़ने में कोई गलती हुई क्या? आठ दूनी सोलह सत्रह अठारह एक हासिल, छह पांच ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह एक पंद्रह पांच एक हासिल, एक दो तीन, चार सौ अट्ठावन हो गया। दो से भाग दोगे तो दो ये आएगा, अट्ठावन का आधा उनतीस सही है। तीन से भाग दोगे, तीन से तो सात तीन इक्कीस, सात आया, फिर आया उन्नीस, छत्रिक अठारह यानी छिहत्तर सही एक बटा तीन, तो ऑप्शन में भी नहीं है, कुछ ना कुछ हमसे गड़बड़ हुई होगी। ओहो गड़बड़ देखिए, गड़बड़ यहां हुई एक सौ, देखो ये एक सौ चौसठ है, यहां मेरा एक सौ अड़सठ है। समझ गए, समझ गए कि नहीं? अरे हमने एक सौ अड़सठ लिखा तो ये चार कम है, तो समझदार हो भाई। देखो हम अपनी कैलकुलेशन से नहीं घटे, ठीक है। अब हमारी कैलकुलेशन तो बिल्कुल सही थी भाई, हम उसमें तो हम पलट नहीं सकते थे ना कि हमने क्या कैलकुलेट किया। तो यहां हल्का सा मिस्टेक होने से ऑप्शंस मैच नहीं किया, तो मैं समझ गया कि एरर हो गया। वो हो जाता है, अब जब इतना पढ़ा रहे हैं तो हो जाता है भाई। जो बोर्ड में यहां हमने लिखा था तो उसके हिसाब से हमने बिल्कुल सही बताया, ऑप्शन नहीं मैच कर रहा था तो हम समझ गए कि कुछ ना कुछ खेला हो गया। आठ चार बारह, बारह दो चौदह हासिल एक, छह दूनी बारह हो गया, बारह तीन पंद्रह एक, तीन एक चार, चार सौ चौवन हो गया। यहां two times x plus y plus z आएगा, तो x plus y plus z दो से भाग दोगे तो दो और चौवन है तो सत्ताईस, औसत चाहिए तो तीन से यहां, तीन से यहां, सात तिहाई इक्कीस, सात तिहाई इक्कीस, फिर सत्रह तो पचहत्तर हो गया, और दो बटा तीन, पचहत्तर सही दो बटा तीन इज द राइट आंसर. तो हल्का सा एरर हो जाता है लंबे समय से बताते बताते, एक एक चीज को प्रॉपर बताया, जो हमने लिखा था उसके हिसाब से हम पूर्णतः सही थे, ठीक है। हाँ, seventy five is to two by three is the right answer of this question guys. बोलो मगर प्यार से।